आज का पैचवर्क पैटर्न बनाने के लिए यहाँ पर हमने फोर बाई फोर के कॉटन पीस लिए हैं और डार्क पीस में दो पीस लिए हैं फोर बाई फोर के, और पिंक वाला जो है ये टेन पीस है और ये फोर पीस है। तो अब इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये एक पीस बनेगा इसको तैयार करने के बाद, और इसके बाद जितने आप जोड़ना चाहें उतने पीस बना सकते हैं उस हिसाब से। तो मैं एक पैटर्न जो है उसको बताने जा रही हूँ। तो एक डार्क कलर लेंगे, अब टेन में से जो पिंक वाला है एक पीस लेंगे और इसको उल्टा रखते हुए यहाँ पर इस तरह से स्केल से कॉर्नर से कॉर्नर मिलाएंगे और बीच में एक लाइन खींच लेंगे। अब ये जो लाइन हमने यहाँ पर खींच दी है इसके किनारे किनारे बहुत बारीक मशीन चलानी है। ये लाइन केवल हमें काटने के काम में लानी है और इसके साइड में बिल्कुल मशीन चलानी है बहुत सफाई के साथ। इस तरह से बीच में से लाइन पर कट कर देना है और जो साइड में सिलाई की थी हमने उससे ये इस तरह से जुड़ जाएगा। तो एक डार्क पीस और एक पिंक पीस और बनाएंगे। ये ब्राउन पीस के हमने चार पीस तैयार कर लिए। अब इसमें से चार पीस निकाल के रख देंगे। ये चार रख दिए, ये चार तैयार हो गए। और इन चार को इन चार को मिला करके सेम प्रोसीजर में जैसे इसमें लाइन खींच करके सिलाई की थी इसी तरह इसको भी तैयार कर देंगे। दोनों पीस उल्टे रखेंगे, सीधा पीस अंदर रहेगा। अब ये सारे पीस हमने तैयार कर लिए। अब लेंगे हम एक डार्क पीस और एक ब्लू पीस। डार्क को इस तरह नीचे रखेंगे और ब्लू को ऊपर रखेंगे और इन दोनों को जोड़ देंगे।
अब इसको इस तरह से जोड़ने के बाद एक रेड कलर वाला लेंगे, पिंक वाला, और यहाँ पर जोड़ लगाया था हमने, तो लिया तो हमने सब फोर बाई फोर का ही था, लेकिन जोड़ लगाने की वजह से ये थोड़ा सा छोटा हो गया, ये बड़ा हो जाएगा। तो इसको सिलने के बाद इसको हम बराबर से कट कर लेंगे। इस तरह से रखेंगे, जो बढ़ रहा है उसको कट कर देंगे। अब इसको जोड़ने के बाद वापस एक डार्क वाला लेंगे और इसको यहाँ इस तरह से जोड़ देंगे। ये हमारी एक लाइन अभी तैयार हुई है। अब लेंगे हम दूसरी लाइन के लिए पीस, ले, लेंगे प्लेन पीस, इसके बाद रेड और ब्लू, रेड को रेड के साथ जोड़ेंगे इस तरह से और ब्लू को इस साइड लाएंगे। इसको इस तरह से जोड़ दिया। फिर लेंगे रेड और ब्लू, ब्लू के साथ रेड को लगाएंगे इस तरह से और जोड़ देंगे। अब फिर एक रेड ब्लू लेंगे, ब्लू को ब्लू के साथ लगाएंगे और इसको इस तरह से जोड़ देंगे। अब इसको हमने यहाँ से शुरू किया था और इस लाइन को भी यहाँ से शुरू किया था, तो ये दोनों लाइन एक साथ चलेंगी। इधर से ही शुरू करना है, दाहिने से बाएं की तरफ हम जोड़ना शुरू करेंगे। अगर आप बाएं से दाहिने चलते हैं तो फिर बाएं से दाहिने ही आपको सिलना होगा, एक ही उसमें पैटर्न पे आपको सिलाई करनी होगी। अब इसको हम बराबर से रखते हुए जोड़ देंगे। सारे जोड़ एक साथ आने चाहिए और ये इस तरह से जुड़ गया। अब तीसरी लाइन तैयार करेंगे हम। तीसरी लाइन के लिए रेड और ब्लू लेंगे, रेड को ऊपर रखेंगे इस तरह से, फिर एक रेड ब्लू लेंगे, ब्लू को ब्लू के साथ जोड़ देंगे, फिर एक रेड ब्लू लेंगे और ब्लू को इस तरह से जोड़ देंगे। ये सिलाई हमारी इस तरह से आनी चाहिए। अब इसके साथ यहाँ पर एक प्लेन जोड़ देंगे।
अब इसको हम इसके साथ इस तरह से जोड़ देंगे। ये भी हमने यहाँ से ही शुरू किया था, जैसे ये सारे पीस शुरू किए थे। अब इसको हम इधर से इस तरह से रखते हुए जोड़ देंगे। ये इस तरह से हो गया। अब हमारी चौथी लाइन शुरू होगी। इसके लिए फिर हम एक ब्लैक लेंगे। ब्लैक हमारा ऊपर साइड में जाएगा इस तरह से। फिर इसके बाद प्लेन लेंगे और इसको यहाँ जोड़ देंगे। प्लेन के बाद एक ब्लू और पिंक वाला लेंगे, रेड वाला, और इसको हम और इसको इस तरह से जोड़ देंगे। अब लास्ट में हमारे पास फिर ये डार्क वाला पीस बचेगा, इसको जोड़ देंगे। तो जो डार्क वाला है ये ऊपर चला जाएगा और पिंक को पिंक के साथ जोड़ देंगे और इसको भी हम इस तरह से रखते हुए जोड़ देंगे। तो ये जो ब्लैक है हमारा ये चारों तरफ आ जाएगा और इस तरह से ये एक पैटर्न हमारा तैयार हो गया। ये देखिए चक्र की तरह ये दिखाई देगा। और इसी तरह से मैंने यहाँ पर बाकी तीन पीस तैयार करके रखे हैं, ये देखिए। और अब इन पीस को हम जोड़ेंगे। तो सिंपल सा जोड़ना है, ब्लैक को ब्लैक के साथ मिलाएंगे, सारे जोड़ एक साथ मिलाते हुए इसको इस तरह से सिल देंगे। अब ये चारों पीस को दो दो करके हमने जोड़ दिया। अब इन दोनों को लंबाई में जोड़ेंगे इस तरह से। सेम प्रोसीजर में जो जोड़ हैं वो एक साथ आने चाहिए, कोशिश यही करनी है कि एक साथ आए। इसको हमने चारों पीस को जोड़ दिया, जो देखने में कुछ ये ऐसा लगेगा और बीच में एक ये पीस आ जाएगा और इसके किनारे किनारे ये पूरी डिज़ाइन आपको इस तरह से दिखाई देगी। अब इसी में और पीस जोड़ते जाएंगे तो जो ये ब्लैक कलर का जो स्क्वायर पीस दिख रहा है वो यहाँ आ जाएगा, यहाँ भी आ सकता है। चारों तरफ जोड़ने पर इस तरह के पीस बढ़ते जाएंगे। तो ये इस तरह से एक पैटर्न ये है और आप चाहें तो इसके आगे और भी बढ़ा लें, लंबाई चौड़ाई उस हिसाब से ले लें, उतने ही स्क्वायर पीस तैयार कर लें इतने बड़े बड़े।
और अब इसमें हम बॉर्डर लगा देते हैं। तो बॉर्डर के लिए पहले, अब ये तो स्क्वायर में बन गया है बिल्कुल। अब बॉर्डर के लिए क्या करेंगे कि सबसे पहले अगर इस साइड जोड़ रहे हैं तो उसके अपोजिट जोड़ेंगे, उसके बाद जब पूरी लंबाई बढ़ जाएगी तो फिर साइड में जोड़ेंगे। तो पहले एक साइड जोड़ लेते हैं। और यहाँ पर मैंने ये एट एट इंच विड्थ का कपड़ा लिया है, जो ये वाला है, इसी का हम बॉर्डर बनाएंगे और इसको यहाँ जोड़ देंगे। अब ये दोनों पीस लगाने से इसकी जो लंबाई है वो बढ़ गई है। अब लंबाई जोड़ेंगे और इस तरह से ये हमारा आज का नया पैटर्न तैयार हो गया। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा ये। और मुझसे किसी ने पूछा था कि इसके नीचे की जो सिलाई है, जो ये उल्टे साइड की सिलाई है, ये किस तरह रखनी है। तो सिलाई आप चाहें जैसे कीजिए, लेकिन जहाँ पर जोड़ आ रहे हैं, जितने भी जॉइंट आ रहे हैं, वहाँ पर डबल मशीन होनी चाहिए, क्योंकि कुल सिलाई में जो नीचे का कपड़ा है, जो ये हमारे ये, ये निकलता है सिलाई में, तो ये क्विल्टिंग में दब जाता है। तो इसलिए उसकी चिंता ना करें, बस जो जोड़ है वहाँ पर हमारी डबल मशीन होनी चाहिए। जैसे मैंने यहाँ सिला तो यहाँ डबल मशीन कर दी, यहाँ डबल मशीन कर दी, ये हर जोड़ पे पहले ही डबल मशीन चला चुकी थी तो इसको पूरा सिंगल इस तरह से सिल दिया। तो जितने भी जोड़ हैं डबल मशीन चला करके और उसको मजबूत करते जाइए। क्विल्टिंग में वो अपने आप नीचे का जो कपड़ा है वो फैब्रिक दब जाता है। तो इस तरह से आज हमने एक नया पैटर्न तैयार किया। उम्मीद है पसंद आया होगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, आइकॉन बेल बटन दबाना ना भूलें। nandini फिर कुछ नया और यूज़फुल लेकर आएगी। नमस्कार।